Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video I made for uh, Siddharth Shukla. Fans जानना चाह रहे हैं कि uh, पिछले जो मैंने रीडिंग्स करी थी उसी कंटिन्यूशन में है। कुछ एक आध और क्वेश्चंस थे, मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं लूँगी उन क्वेश्चंस को, इंपॉर्टेंट हैं कि जानना चाह रहे हैं जिन्होंने मेल कर रखा है मुझको। तो let's see what are the messages. First question मैं इसमें ये लूँगी जो कि मैं ऑलरेडी कनेक्टेड हूँ। Siddharth शुक्ला जी अगर आ, मेरे आसपास हैं तो प्लीज़ मुझे बताएँ कि मेरे आसपास जो कोई भी डिवाइन एनर्जीज हैं, पॉजिटिव एनर्जीज हैं, प्लीज़ मुझे बताएँ। अगर वो कनेक्ट कर सकते हैं Siddharth शुक्ला जी से तो प्लीज़ मैसेज लेना चाहूँगी मैं। व्यूअर्स हैं, फैंस हैं जो जानना चाह रहे हैं कि जो big boss के मेकर्स हैं, क्या उन्होंने SIDNAZ ki jodi ब्रेक करने की कोशिश करी थी? अगर करी थी तो मैं ये इसमें और फर्दर रीडिंग में जानना चाहूँगी क्यों करी थी और किसने करी थी, ये इसमें जानना चाहूँगी। प्लीज़ मुझे पॉजिटिव कार्ड दिखाएँ कि big boss के जो मेकर हैं, मेकर्स हैं, क्या वो भी SIDNAZ से जलते थे और ब्रेक करने की कोशिश करी है इन, इनके जोड़ी को? पॉजिटिव कार्ड दिखाएगा, अगर येस है तो नेगेटिव कार्ड को मैं नो समझूंगी। नेगेटिव कार्ड है। big boss के जो मेकर्स हैं उन्होंने तो कभी चाहा नहीं कि नेगेटिव कार्ड है, बेहद नेगेटिव कार्ड है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो मेकर्स हैं उन्होंने चाहा हो कि SIDNAZ ki jodi को तोड़ दो या ब्रेक हो जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये नेगेटिव कार्ड है। तो इसमें मैं देखना चाहूँगी जो उन्होंने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है कि Siddharth शुक्ला का जो fame है उसको कहीं ना कहीं कम करने की कोशिश आ, हो सकता है कई लोग करें, या ऐसा फ्यूचर में ऐसा कुछ होगा क्या कि उनकी fame जो है वो कम हो जाएगा। मैं इसमें ही देखूंगी। मेरे आसपास जो कोई डिवाइन एनर्जीज हैं, पॉजिटिव एनर्जीज, प्लीज़ मुझे बताएं कि Siddharth शुक्ला का fame फ्यूचर में जिस तरीके से वो अभी तक फेमस रहे हैं, क्या उसी तरह का fame इनको आगे भी मिलता रहेगा? अगर मिलता रहेगा तो पॉजिटिव कार्ड दिखाइएगा, नेगेटिव कार्ड को ना समझूंगी। लवर्स का कार्ड है, इनको बराबर से लव मिलता रहेगा आगे भी, जनता से इनको बहुत प्यार मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये अलग दुनिया में ज़रूर हैं, एक अलग लोक में इनका एग्जिस्टेंस दिखा रहा है। हाँ, वो चले जाएंगे कुछ समय के बाद एक अलग लोक में, जहाँ इनको अपने, क्योंकि अभी तो अर्थ पे एग्जिस्टेंस है शहनाज गिल की वजह से और उनके उनके जो हैं बाकी परिवार के लोग भी हैं, लेकिन इसमें ये मैसेज आ रहा है लवर्स का कार्ड है, जब तक इनका लवर यहाँ है तब तक ये धरती पर हैं, एग्जिस्टेंस इनकी यहाँ है और उसी की वजह से इनका fame भी है। यानी कि अपने लवर के साथ रहना, उसको प्लानिंग की स्ट्रेटजीज उसके लिए बनाना, that means कि एक स्पिरिट गाइड, जो स्पिरिट एंजल्स होते हैं, एज आ उस फीमेल के साथ रहना, जहाँ तक हो सकता है ये फीमेल शहनाज ही हैं, क्योंकि यहाँ पे एक ऐसी लेडी का कार्ड है जो कि बहुत ही लव और केयरिंग है, उनके लिए भी थी।
और अभी भी है। तो यहाँ पे मैसेज आ रहा है कि Siddharth उस लेडी के साथ रहेंगे अभी और जब तक ये इनका प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाएगा तब तक ये मुझे नहीं लगता ये छोड़ के जाएँगे उसको, मुझे नहीं लगता। और ये इसमें मैसेज आ रहा है कि एक दिन ये इस लेडी को लेकर के दूसरे लोक में चले जाएँगे, दूसरी दुनिया में लेकर चले जाएँगे। और यहाँ ये दिख रहा है क्योंकि देखिए हम सब जानते हैं कि एक एक आ, समय के बाद जो है सोल को जाना ही होता है ना, तो ऊपर वाले से सहमति ले करके आते हैं कि हाँ ठीक है हम कुछ समय के लिए यहाँ पे रहेंगे क्योंकि ऐसे अपने लवर को नहीं छोड़ सकते मुसीबत में। जो भी उनका डिसीजन हो वो तो वही Siddharth Shukla as an angel जानते होंगे। लेकिन यहाँ ये दिख रहा है जो ये मैसेज कर रहे हैं कि ये अपने लवर को प्लानिंग के साथ स्ट्रेटजीज बना के और वो जो उनकी फ़ीमेल है उसको दूसरी दुनिया में ले जाने की पूरी कोशिश करेंगे और हैप्पीली रहने की कोशिश करेंगे और बुद्धिमत्ता के साथ, इंटेलिजेंसी के साथ वहाँ पे ये एग्जिस्टेंस इनकी दिख रही है कि रहना चाहेंगे उस फीमेल के साथ। तो इसमें तो कोई डाउट नहीं है कि ये फेम हमेशा इनको मिलता रहेगा, जनता से इनको फेम इसीलिए मिलता रहेगा। बस यहाँ पे ये रीज़न यहाँ दिख रहा है। मैं इसमें और देख लेती हूँ कि फ्यूचर में इन, इनका फेम और आगे जा कर के कैसा रहेगा, क्योंकि किसी ने पूछा हुआ है तो इसको मैं एक बार देखना चाहूँगी कि आगे जाके कितना अच्छा फेम है। अच्छा है, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, सारे कार्ड्स उसमें लगभग पॉजिटिव हैं। लेकिन हाँ एक चीज़ है कि इसमें यही मैसेज कर रहे हैं, एक समय के बाद जब ये चीज़ हो जाएगी, मतलब ये जब आ, दूसरे लोक में चले जाएंगे और हैप्पीली रहेंगे, ये सब चीज़ें उसमें दिख रही हैं। इसके बाद की प्रोसेस में बता रही हूँ कि सब तब सारी चीज़ें सुलझ जाएंगी, सॉल्व हो जाएंगी जब, तब इनका यहाँ दिख रहा है उसके बाद भी लोग इनको काफ़ी याद करेंगे। क्यों? क्योंकि बहुत ही यंग एज में इस चीज़ के लिए याद करेंगे कि इन्होंने बहुत ही यंग एज में सक्सेस पाई। और लेकिन इनका किसी एक से जो है यहाँ पे इनका ये भी दिख रहा है कि एक समय के बाद लोग ये कहेंगे कि फ्यूचर में और फ्यूचर में जाके फेम तो उनको हमेशा रहेगा, उसमें तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन एक समय के बाद लोग ये भी कहेंगे कि इनका किसी मेल पर्सन से विवाद था, किसी मेल ने इन, इनके साथ ख़राब काम किया है। ये लोगों को बहुत वो एक शक बना रहेगा हर वक्त कि किसी मेल पर्सन ने इनके ऊपर वार किया है और बाकायदा लड़ाई झगड़ा हुआ है, इनको जो है मार दिया गया, इनको इस तरीके से बात लोग करेंगे। ये आगे जाके होगा, लेकिन फेम कम हो जाएगा ऐसा तो नहीं दिख रहा है कि फेम कम हो जाएगा, क्योंकि इसमें नज़र नहीं आ रहा है, बल्कि वो हमेशा चर्चा में ही रहेंगे।
अगर यहाँ धरती छोड़ के उस फीमेल के साथ अगर लोक में चले भी जाते हैं तो अभी यहाँ पे दिखता है कि ये इनकी पॉपुलैरिटी जो है वो बनी रहेगी और लोग यही कहेंगे कि इनको किसी ने फिनिश करने की कोशिश करी है। ये एक चर्चा का विषय हमेशा बना रहेगा। तो एक ये इससे मैसेज है। तो इसमें थर्ड क्वेश्चन में वो पूछना चाह रहे थे, जिन्होंने मुझे मेल किया है, वो ये पूछना चाह रहे हैं कि ये अपने सिस्टर्स से जो है क्योंकि छोटी सिस्टर का इसमें आ रहा था कि वो पॉसिबिलिटी है कि मिलना होगा तो वो क्या पहचान पाएँगी उनको? मेरे आसपास जो कोई डिवाइन एनर्जीज हैं पॉजिटिव एनर्जीज हैं प्लीज़ मुझे बताएँ कि क्या Siddharth शुक्ला की जो छोटी बहन है, वो नेक्स्ट रीबर्थ में दिख रहा था कि वो उनको मिलेंगी पॉसिबिलिटी है। कार्ड्स गिर रहे हैं। क्या वो उनको पहचान पाएँगी? अगर वो पहचान पाएँगी इनकी छोटी बहन की हाँ ये Siddharth है जो पिछले जन्म में था, या इस तरीके से कुछ भी उनको फील भी अगर हो जाए तो प्लीज़ पॉजिटिव कार्ड दिखाइएगा। नेगेटिव कार्ड को ना समझूँगी। पॉजिटिव है। देखिए, ये कार्ड मेरे सामने गिरा था। पॉजिटिव है। एक व्यक्ति है, इसके दो फीमेल हैं। मतलब कि यहाँ पे दिख रहा है पॉजिटिव है, प्रॉस्पेरिटी दिख रही है यहाँ पे। तो मुझे लगता है कि उनको भनक लग जाएगी कि हाँ ये Siddharth शुक्ला या इस तरह से मेरा भाई रहा, ये इस तरीके से कुछ इसमें उनको फील ज़रूर हो जाएगा, उनकी जो छोटी बहन है, पॉजिटिव दिखा रहा है। मैं इसमें देखूँ क्या Siddharth को भी कुछ फील हो पाएगा? हालाँकि वो तो नेक्स्ट रीबर्थ जब हो जाएगा तो कभी कभी ज़रूरी नहीं है कि फील ही हो, लेकिन सोल तो आत्मा तो सब कुछ जानती ही है। आँखों से हम हम लोग किसी के किसी के भी सोल को अच्छे से पहचान सकते हैं कि अगर फील कर सकते हैं। तो कई बार ऐसा होता है ना कि आ, जो व्यक्ति की एक्चुअली आँखें होती हैं उससे हम पहचान पहचानते हैं कि वो पिछले जन्म में था या नहीं था, फील होता है। तो वो एक ज़रिया होता है, लोगों को मालूम नहीं है सब चीज़ों के बारे में। मेरे आसपास जो कोई डिवाइन एनर्जीज हैं, पॉजिटिव एनर्जीज, प्लीज़ मुझे बताएँ कि Siddharth नेक्स्ट बर्थ में नो डाउट अपनी छोटी बहन से मिलेंगे और छोटी बहन को एहसास भी हो जाएगा कि मेरा भाई है या कुछ इनको भनक ज़रूर लगेगी। मैं जानना चाहूँगी कि Siddharth शुक्ला भी महसूस कर पाएंगे, केवल फील ही हो जाए, महसूस ही हो जाए कि हाँ ये लेडी मेरे जन्म में कोई रिश्ता रखती थी और सगी आ, सगा रिश्ता था, इस तरह से कुछ फील होगा क्या नेक्स्ट उनको रीबर्थ में अगर होगा तो पॉजिटिव कार्ड दिखाइएगा, नेगेटिव कार्ड में ना समझूंगी कि उनको फील नहीं होगा। यहाँ पे छोटी बहन का ही इसमें मैसेज आया हुआ होगा, बिल्कुल होगा। उनको एक एहसास, एक अंदर एक अंदर एक एहसास बना रहेगा कि हाँ ये एक लेडी है। ये पिछली बार भी यही कार्ड्स आए थे, अगर आपने देखा होगा कि एक मैरिड वुमेन है और एक यहाँ पे अगेन छोटी बहन वाले कार्ड्स ही आए हुए हैं। तो मुझे लगता है दोनों को ही एहसास हो जाएगा कि हाँ कोई हैं, हम दोनों हैं मतलब मिलने जुलने वाले हैं, जैसे कि मिल चुके हैं, हमें मिलना चाहिए, हमें मिल के अच्छा लगता है। और काफ़ी चीज़ें इसमें पॉजिटिव दिखा रहा है कि यस उनको भी एहसास होगा और सिद्धार्थ को भी एहसास हो जाएगा कि ये कोई जानी पहचानी सी कोई कुछ है। इसमें तो कोई डाउट नहीं, बल्कि मैं तो कहूँगी मेरी जो इंट्यूशन हो रही है, मैं बहुत खुश हूँ ये देख करके कि दोनों एक दूसरे को पहचान पाएँगे। आ, हाँ ये हो सकता है कि Siddharth ये ना जान पाएँ कि हाँ वो मेरी छोटी बहन थी या या जो भी है, लेकिन हाँ हो सकता है कि पहचान जाएँ, लेकिन एक एहसास होता है ना खुशी वाला कि हाँ मुझे ये ये फीमेल मिली, जानी पहचानी सी लग रही है कोई, इंसान खुश हो जाता है, उसको उसको ऐसा लगेगा जैसे कोई सोलमेट मिल गया हो मुझे। ये इस तरह की फीलिंग उनको आएगी, सोलमेट हो चाहे ना हो, लेकिन क्योंकि रिश्ता है ना, एक पुराना रिश्ता है इनके, तो वो बहुत पॉसिबिलिटी है। मैं ये खुद खुश हूँ देख के कि दोनों एक दूसरे को पहचान पाएँगे। हो सकता है एक बहुत पॉसिबिलिटी है कि आ, वो अपनी बातें शायद ज़ाहिर भी कर दें एक दूसरे को कि यस, आ, क्योंकि यहाँ दिख रहा है कि छोटी बहन पहचान जाएगी तो ज़ाहिर सी बात है कि Siddharth भले ही पिछले जन्म का पता नहीं याद रहेगा कि मैं इसे पूछ लेती हूँ, इनको पिछले जन्म का कुछ थोड़ा बहुत याद रहेगा क्या Siddharth शुक्ला को? मेरे आसपास जो कोई भी डिवाइन एनर्जीज हैं, पॉजिटिव एनर्जीज हैं, प्लीज़ मुझे बताएँ कि Siddharth शुक्ला को आ, अगले जन्म में जब ये अपनी बहन से मिलेंगे, छोटी बहन से, इसमें दिख रहा है, तो थोड़ा सा भी इनको कुछ थोड़ा सा पिछले जन्म का याद आने लगेगा क्या? अगर ऐसा होगा तो पॉजिटिव कार्ड दिखाइएगा, नेगेटिव कार्ड में ना समझूँगी कि कुछ याद नहीं रहेगा, लेकिन केवल एक एहसास रहेगा। नहीं, नेगेटिव कार्ड है, एकदम सेपरेशन का कार्ड है। पिछले जन्म का कुछ याद नहीं रहेगा, एहसास रहेगा कि हाँ ये है कोई लेडी। आप समझ रहे होंगे मैं क्या कह रही हूँ। तो I think the message is very clear और उनको आ, उनको अपने प्रश्नों के उत्तर मिल गए होंगे, काफ़ी दिनों से बेचैन थे। तो, तो I think the message is very clear and I will say thank you to the divine energies and thank you to the Siddharth Shukla. Thank you so much, thank you so much.